मधु की एक बूंद पद्यांशों के अर्थग्रहण व प्रश्नोत्तर। मधु की एक बूंद के पीछे मानव ने क्या क्या दुख देखे। मधु की एक बूंद धूमिल घन दर्शन और बुद्धि के लेखे। सृष्ट अविद्या का कोल्हू यदि विज्ञानी विद्या के अंधे। मधु की एक बूंद बिन कैसे जी करे जीने के धंधे। प्रस्तुत पद्यांश किस कविता से उद्धृत है? इसके रचनाकार कौन है? प्रस्तुत पद्यांश मधु की एक बूंद कविता से उद्धृत है। इसके रचनाकार नरेंद्र शर्मा जी हैं। प्रस्तुत पद्यांश के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है? प्रस्तुत पद्यांश के माध्यम से कवि यह कहना चाहता है कि सृष्टि में प्रत्येक प्राणी के क्रियाकलाप आनंद की खोज के लिए ही होते हैं। मनुष्य आनंद का अभिलाषी है और इस क्षण को प्राप्त करने हेतु वह सदैव प्रयत्नशील रहता है। कवि के अनुसार किसकी अभिव्यक्ति असंभव है? कवि कहता है कि मनुष्य जीवन पर्यंत आनंद की प्राप्ति हेतु प्रयासों में लगा रहता है और उसे आनंद के क्षण अनेक दुखों का सामना करने के फलस्वरूप प्राप्त होते हैं, जिन्हें अभिव्यक्त करना असंभव है। कवि के अनुसार पृथ्वीवासी को सुख की प्राप्ति क्यों नहीं हो पाई है? कवि के अनुसार संपूर्ण सृष्टि आनंद या सुख की प्राप्ति हेतु कोल्हू की बैल की भांति चारों ओर चक्कर लगा रही है, अर्थात संपूर्ण पृथ्वीवासी अपनी अज्ञानता के कारण ही आनंद या सुख की प्राप्ति नहीं कर पा रहे हैं। व्यर्थ ही आनंद के मार्ग में निरंतर क्रियाशीलता का अनुसरण कर रहे हैं। प्रस्तुत पद्यांश में कौन सा अलंकार है? प्रस्तुत पद्यांश में रूपक, उपमा एवं अनुप्रास अलंकार है। मधु की एक बूंद बिन रीते पांचों कोस और पांचों जन। मधु की एक बूंद बिन हमसे सभी योजनाएं सौ योजन। मधु की एक बूंद बिन ईश्वर शक्तिमान भी शक्तिहीन है। मधु की एक बूंद बिन सागर है, हर जीवात्मा मधुर मीन है। मधु की एक बूंद पृथ्वी में, मधु की एक बूंद शशिरवि में, मधु की एक बूंद कविता में, मधु की एक बूंद कवि में, मधु की एक बूंद के पीछे मैंने अब तक कष्ट सहे सत। मधु की एक बूंद मिथ्या है, कोई ऐसी बात कहे मत। प्रस्तुत पद्यांश का भाव स्पष्ट करें। प्रस्तुत पद्यांश के माध्यम से कवि ने आनंद के महत्व को प्रतिपादित किया है, स्पष्ट किया है कि आनंद ही मनुष्य जीवन का आधार है। इसको प्राप्त करने के लिए सभी चेतन पदार्थ प्रयत्नशील रहते हैं। प्रस्तुत पद्यांश में आनंद के अभाव में किसको महत्वहीन बताया गया है? प्रस्तुत पद्यांश में आनंद के अभाव में पंचकोश और पंचजन सभी शून्य व निष्प्रभ हैं। अर्थात मनुष्य को यदि आनंद के क्षण ही प्राप्त न हो तो उसके शरीर को संगठित करने वाले पांच कोष अर्थात पंचकोश तथा पंचजन का अस्तित्व व्यर्थ है, इसका कोई महत्व नहीं रह जाएगा। कवि ने आनंद के क्षण के महत्व को किस प्रकार प्रकट किया है? कवि ने आनंद के क्षण को महत्व को प्रकट करते हुए कहा है कि आनंद की एक बूंद मनुष्य के लिए सागर के समान है और प्रत्येक जीवात्मा उसकी मनोहर मछली है। मधु की एक बूंद मिथ्या है, कोई ऐसी बात कहे मत। इस पंक्ति से कवि का क्या आशय है?
इस पंक्ति से कवि का आशय यह है कि जीवन में आनंद की प्राप्ति के लिए सभी चेतन पदार्थ प्रयत्नशील रहते हैं, अर्थात मनुष्य जीवन पर्यंत आनंद की प्राप्ति के लिए प्रयासरत रहता है। इसलिए आनंद को मिथ्या मानना सर्वथा गलत है। शक्तिहीन में कौन सा समास है, विग्रह करके स्पष्ट कीजिए। शक्तिहीन, शक्ति से हीन, तत्पुरुष समास।